Hello friends, welcome to my channel, I am Shital Saraswat and आज हम बात करने वाले हैं Error Boundaries in React Advanced So, Error Boundaries को स्टार्ट करने से पहले हम उसके बारे में कुछ points को जान लेते हैं कि actual में वो है क्या So friends, अभी तक हम लोगों ने जो React component पे काम किया है, हम लोग basically React में components ही बनाते हैं जो कि reusable होते हैं तो वैसा ही component हम बनाएंगे Error Boundaries के लिए, जो सर्फ JavaScript errors को catch करेगा Then second point है हमारा कि कभी-कभी क्या होता है, कि जब हमारे पास कोई भी error आ जाती है, तो हमारी पूरी site crash हो जाती है तो उसकी जगा हम लोग क्या करेंगे, कि उसको crash ना करने की जगा, अपना एक UI बनाएंगे, अपना कुछ something थोड़ा छोटा code लिख देंगे एंड उसको हम errors की जगा show करा देंगे Then next point है हमारा, एक class component becomes an error boundary Friends, ये चीज़ हमेरे ध्यान रखने की है, कि जब भी हम error boundary के बारे में बात कर रहे होते हैं तब हमें लोगों को हमेशा ध्यान रखना है, कि हमें class component ही बनाना है हम लोग कभी भी function component नहीं बनाएंगे error boundaries के लिए and class component में या तो हमारे पास में get drive state from error ये function हो या हमारे पास component did catch function हो, अगर हमारे पास में इन दोरों में से कोई भी function नहीं है तो हम उसको error boundaries component नहीं बोल सकते, then next point है हमारा error boundaries don't catch error for event handlers, asynchronous code and server side rendering code So friends, मैं आपको बता दूं कि error boundary क्या करेगा, सिर्फ अपने children component में error को found करेगा ना कि जो error boundaries में हमने code लिखा है, उसको found नहीं करेगा या जो हमने उस boundary के beyond जाके code लिख दिया, ये उसको भी found नहीं करेगा तो चलिए friends, start करते हैं, ये मैंने एक छोटी सी app बनाई हुई है, जिसमें जस्त मैंने अभी एक ही heading लिखी हुई है, example of error boundary, इसका मैं भी result दिखा देती हूँ, यहाँ पर सिर्फ मेरे पास में एक error boundary आ रहा है, तो मैं इसमें क्या करने वाली हूँ, मैं एक button बनाने वाली हूँ, show error के नाम से, and click पे मैं एक function call कराऊंगी, show error, अब इस function को बनाने के लिए, मुझे पहले यहाँ पर एक constructor बनाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे अपने function को bind कराना है, अभी मैं state कुछ नहीं बना रही हूँ, यह मैंने function को bind करा लिया है, और यहाँ पर मैं function को define कर देती हूँ, suppose like that, मैं यहाँ पर एक state बनाती हूँ, has error के नाम से, जिसको मैं false रख देती हूँ, और यहाँ पर मैं इस error को true करा देती हूँ, तो मेरे पास में क्या होगा, जैसे ही यह error आईगी, इस.state.hasError, जैसे ही मैं return करा दूँगी, error को, यहाँ पर मैं अपना कोई message पास कर देती हूँ, app, crash now, यहाँ पर error आ रही है, हाँ पर मुझे return लगानी की कोई ज़रूरत नहीं है, तो अभी मैं इसका result देख लेती हूँ, मेरे पास में error आ गए, show error is not a function, okay, मुझे यहाँ पर मैंने class component यूज किया है, तो मैं कोई भी function बनाऊंगी, तो उसके click के लिए मुझे this लगाना कंपल सरी है, यह मेरे पास में show error का function आ गया है, इस पर जैसे है मैंने click किया वैसे ही मेरे पास में, app crashed हो गई है, मेरे पास ही पुरा blank आ गया है, तो मेरे को यहाँ पर क्या करना है actual में, कि जो अभी मेरी अप crash होई है उसके जगा यहाँ पर यह पुरा blank ना होने यहां पर code पुरा चला गया है तो अभी मैं क्या करूँगी मैंने अभी सिर्फ app.js में लिखा है अब मैं इसको क्या करते हूँ मैं इसके लिए एक दूसरा component बना लेती हूँ content के नाम से जिसमें मैं अपना पुरा content लिखूँगी and एक component मैं बनाऊंगी error boundary के लिए तो मैं दो component यहां पर बना लेती हूँ एक मैंने बनाया content.js के नाम से जिसमें मैं पुरा यही code लगा दूँगी and एक मैं बना लेती हूँ error boundary के नाम से जिसमें मैं component did catch function लगाऊंगी and उसमें error को मैं catch करूँगी तो content के लिए तो मैं यही वाला सर्फ button चाहिए क्योंकि जो इसका parent div आ रहा है उसको मैं यही पर रखूँगी and इस button की जगह मैं हाँ पर content दिखा देती हूँ okay यह मेरा import हो गया है हाँ पर and इसी के साथ ही मैं इहां से यह सब अपना code हटा देती हूँ मेरे को इसके यहां पर भी कोई ज़रूरत नहीं है अभी फिलाल में मैंने वही काम किया है जो मैंने अभी app.js में किया था उसको मैंने content.js में लाके बुट कर दिया है and इसका result अभी हमारे पास में सेम है तो अब हम वर्क करेंगे एरर बाउंडरी पर जिसमें मैं एरर बाउंडरी के लिए component बनाऊंगी तो export default class यह हमेशा ध्यान रखना है कि हमें class component ही बनाना है हमें हाँ पर कोई भी function component नहीं बनाना है extends react.component अब मेरे को क्या करना है हाँ पर component digits catch ऐसे में 70 ठाहर क्या यह फंक्सण बनाना रखनाना या Ay क्योंकि मेरे को क्या करना है Error में तो मेरे को वो चीज़ मिल जाएगी कि मेरे को Error आ रही है कि नहीं आ रही है And Error Info में मेरे को मिलेगा कि मेरे को क्या Error आ रही है मेरे को ये भी अगर Get करना है तो तो इसके लिए मैं इन दोनों को State के तुरू Change करूँगी पहले मैं इनको Null Set करूँगी And फिर मैं उसको Change करूँगी तो Change करने के लिए मेरे को इनकी State बनाना जरूरी है और State के लिए मेरे को Constructor बनाना जरूरी है पहले This.State यहाँ पर मैं दो टाइप की State ले लेती हूँ एक Error और दूसरी मैं लोंगी Error Info ये मैंने दोनों State ले ली है अब मैं इसी को क्या करूँगी यहाँ पर जैसे ही मेरा ये App Component Did Catch में जाएगा वैसे ही मैं इनको Set करा दूँगी This.State Sorry मैंने Copy किया हूँ ता मैं वही पेस्ट कर लेती हूँ This.State And यहाँ पर मैं इसको जो मेरे Parameter की Value इसको मिलेगी Component Did Catch को मैं उसी Value को यहाँ पर मैंने इनको Store करा दिया Then अब इसके Render में मेरे को क्या Check करना है कि मेरे पास Error Info भी है कि नहीं है तब मैं अपने आगे Program को Run कराऊंगी तो Firstly मैं चेक करूँगी This.State.Error Info कि अगर मेरे पास में Error आ गई है Suppose like जैसे अभी मेरे पास में यहाँ पर Error आई हुई है तो मुझे क्या करना है मैं एक दूसरा Div दिखा देती हूँ यहाँ पर यह मेरा Error Content आएगा इसमें तो इसमें मैं Background Color Red Color डाल देती हूँ and Padding Set कर देती हूँ अब यहाँ पर मैं अपने हिसाब से Message दिखाऊंगी कि मैं दिखा देती हूँ Something went wrong and यहाँ पर मैं इसकी Info को दिखा दूँगी .toString function मैं यहाँ पर यूज करूँगी ताकि मेरे को as a string format में अपनी Error दिखे and अगर मेरे पास में Error नहीं आ लिए तो उस टाइम पर क्या होगा मुझे जो भी मैंने इसमें दूसरा Component पास किया हुए वो Component मेरे को Visible हो जाएगा तो अभी हाँ पर हम क्या कर रहे थे सिर्फ Content था हमारे पास में इसके पास में कोई भी Boundary नहीं थी लेकिन अभी मेरे को Just क्या करना है हाँ पर Error Boundary एंड उसके इंसाइड में मैंने Content बना दिया अगर इसको हम as a normal language में समझें तो हमने क्या किया Content के रिए एक Content की Error Boundary बना दिया है अगर हमारा Content Error Boundary के अंदर है एंड उसमें कोई भी Error आती है तो हो हमें क्या शो करेगा हमें सर्फ इतना Message दिखाएगा ना कि हमारी App क्रेश होगी जब तक उसमें कोई भी Error नहीं आती है तो मैंने यहां पर दूसरे Return में लगा दिया This.Props.Children It means क्या हुआ अगर हमारे पास में अभी तक कोई भी Error नहीं आई है तो जो Content Component में हमने मैंने कुछ भी अपना Content लिखा हुआ है मेरे को Direct by Show हो जाएगा तो अभी यह देखिए मेरे पास में क्या रहा है एक मैंने Heading बनाई हुई है Example of Error Boundary यह मेरे को Heading Show हो गई उसके बाद में क्या हुआ हुआ मैंने Error Boundary का Component लगा दिया Error Boundary में आके इसने चेक किया कि मेरे पास में अभी तक कोई Error आई है कि नहीं आई है तो अभी तक मेरे पास में कोई भी Error नहीं है क्योंकि Error आईगी बटन की क्लिक होने के बाद में तो उससे पहले उसने क्या दिखाया मेरे को Props.Children Error Boundary का Children क्या हुआ Content हुआ Content में क्या है हमारे पास में बटन आ रहा है तो अभी तक मेरे पास में सिर्फ बटन आएगा यह देखे मेरे पास वो UI मेरा बनके आ गया है जो कि मैने इस बटन के अपोजिट में लिखा था कि मेरे पास में या तो This.Props.Children अगर मेरे पास में Error आ रही थी तो मेरे पास में एक New Div बन गया है जिसका Background Color Red आ गया है और उसका Padding आ गया है यह देखे and something went wrong और जो State की मेरी Error थी This.State जो कि मैंने State अपनी बनाई हुई थी Error की उसमें मेरे को उसने Information दिखा दी है App Crest Now तो यह मेरा Error Message कहां से आ रहा है यहां से अगर मैं इस Error Message को Change कर दूंगी Suppose मैं आ पर लिख देती हूं App is Crest and Please Retry तो यह देखे मेरे पास वह Message आ कि है So friends यह हुआ All About Error Boundary इसमें Actual में हम लोग कर के आ रही है यह क्यों यूँज किया जा रहा है कि कभी भी क्या होता था जब हमारे पास Error आजाती थी तो हमारी पूरी App Crest हो गई थी और पूरी Window हमारी वाइट आ जा रही थी उसमें पूरा Blank था Div Root हमारा उसमें कोई भी Element नहीं बचता था लेकिन अगर हम लोग Error Boundary का यूज कर रहे है तो हमारे पास जो उसके Beyond हमने Code लिखा हुआ है Like हमारी Error आई थी इस Code में लेकिन उसके अलावा मैंने जितना Code लिखा हुआ था वो Code मेरा Safe है जहां पे मैंने Heading को लिखा हुआ है and सर्फ जितना section में मेरे को Error आई है उसकी जगह भी मैंने कई बार बढ़ना क्या होता था कि हाँ पे हमारे को यह Line Number तक दिखा देता है कि यह Line पे आपकी यह Error आ रही है तो उसकी जगह हम लोगोंने एक दूसरा UI बना दिया है को अपनी Error की जगह दिखा दिया है अगर आप लोगों को कोई भी confusion है आपकी कोई भी query है तो प्लीज फ्रेंड्स let me know I will reply तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं फिर कुछ नहीं सकते हैं ओके थैंक यू